हलो स्टूदेंस गुडी निक कैसे हो आप सब बच्चे I hope you all are good सब बच्चों को पता है ना कि आप सब बच्चों को अपना homework मैं को send करना है और मैं आप ने जो activity आपको बनाने के दिया बेटा जिनके पास drawing file नहीं है जिन्होंने extra drawing file नहीं लिये को अपनी note books में paste करके मैं आपको submit कराएंगे ठीक है बच्चों तो आज की date की आप बच्चों तो आज की date की आपकी date is 1-3-30-8-2020 और day आज का day क्या है Thursday D-H-U-R-S-D-A-Y Thursday और आज का आज का subject क्या है? Math और आज मैं आज मात का करने वालो spelling of three आपने one और two की spelling बिटा पड़ी होगी one की spelling कै होती है O-N-E-One one की spelling कै होती है बिटा O-N-E-One ility और आपने two की spelling पड़ी है two की spelling क्या होती है T-W-O-Two आपने one और two की spelling का बच्चों को learn कर्गी है मामने बोलाता ना काफ को लान हो गई होगी तो आज हम क्या सीखने वाले हैं spelling और 3 हम 3 की spelling सीखेंगे आज चीखेंगे बिटा सब बच्या को अपनी notebook में पूरे whole page नाम को क्या लिखना है 3 और 3 की spelling तो 3 की spelling क्या होती है बिटा T-H-R-E-E क्या बना? 3 क्या बना बिटा? 3 आपको इस साइप की लिखना है इस करी के साब पहले numbers में रिको हुए 3 और उसके बाद spelling 3 किस करी क्यों होती है? T-H-R-E-E-E-E-E-E-E-E-E आपको 1 box चोड़के फिर 3 दुबारा देखना है 1 box चोड़के 3 इस तरीके साथ आपको आपकी पूरी load book में क्या spelling इतनी है? 3 की spelling इतनी है इस तरीके से बीट करके जाऊंसों बच्चे में पीजे T-H-R-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E-E H, R, W, E, क्या बना बेटा? 3, मैं आपने 3 टाइम से लिगा है, लेकिना आपको किपना लिखना है? आपको पूरा whole page, आपको क्या लिखना है? 3 लिखना है और 3 की spelling लिखनी है, यह क्या है आपको बेटा? Class वाथा, आप class वाथ में भी करोगे ये, और home work में भी यही करोगे तो आपको कितने page करने हैं 2 pages बेटा सब बच्चे यह 2 pages करेंगे तब ही आपको और सब बच्चों को लिख लिख के पढ़ना है जैसे आपको 3 लिख होगे अपने note form में आपको और रीड बोला भी है उसे 3 फिर 3 की spelling लिख होगे तो इसर पढ़ बढ़ के लिख होगे 3 एच आट दवार्थी 3 जब आप बोल बोल के लिख होगे तो आपको क्या होगा लान ज़द लिख होगा ठीक है पेटा एक बड़ दो आपको लिख करें 3 की 3 की spelling क्या होगी है 3 एच आट डवार्थी क्या बना 3 सब बच्चों को यह रोंबब करके नांको सेंड करना है